सभी को मेरा नमस्कार। आज हम kavitavali गोस्वामी तुलसीदास जी के द्वारा लिखित है, इसके अर्थ ग्रहण और सौंदर्य बोध संबंधी प्रश्नोत्तर करेंगे। इसमें जो पहला स्टेंजा है, किस भी किसान कुल बनिक भिखारी भाट, इस वाले स्टेंजा की मैं आज आपको व्याख्या करके बता रही हूँ। ज़्यादा बृहत व्याख्या नहीं कर रहे हैं, शॉर्ट में कर रहे हैं। तुलसी कहते हैं कि मेहनत कश, मजदूर, किसान, परिवार, व्यापारी, भिखारी, भाट, नौकर चाकर, कुशल अभिनेता, चोर, दूत, बाजीगर, यानी जो भी काम करने वाले लोग हैं सभी अपना अपना पेट भरने में लीन हैं। लीन है यानी लगे हुए हैं। और कुछ लोग पढ़ाई करके भी अपना पेट भरने के लिए कोशिश कर रहे हैं। कोई अलग-अलग विद्या सीख रहा है, कोई कला सीख रहा है, कोई पहाड़ों में जाकर के आजीविका खोज रहे हैं, या कुछ लोग शिकार की चाह में बीहड़ जंगलों में मारे मारे फिर रहे हैं। लोग पेट भरने के लिए ऊंचे नीचे कर्म कर रहे हैं, धर्म अधर्म का ख्याल उन्हें नहीं है। यहाँ तक कि मतलब वो एक पराकाष्ठा की सीमा बताने के लिए विवश हो जाते हैं, जैसे कि कुछ लोग अपने बेटा बेटी को बेचने को भी विवश हैं, मजबूर हैं। विवश यानी मजबूर होना। इस लाइन में आप देख सकते हो कि पेट ही को पचत बेचत बेटा बेट की। सचमुच पेट की आग समुद्र की आग से भी ज़्यादा प्रबल है, तीव्र है। तुलसी ने बादल के समान कृपालु राम की कृपा से ही अपनी भूख मिटा ली है। यानी कि तुलसी जी यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि अलग-अलग लोग जो अपनी आजीविका चला रहे हैं किसी भी तरह से, लेकिन वो तो कृपालु राम की कृपा से ही अपनी भूख उनकी मिट जाती है और उनकी, उन पर श्री राम की कृपा है, इसलिए उन्हें कभी भी भूखा नहीं रहना पड़ा। इसके अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्नोत्तर में हम देख रहे हैं कि कवि और कविता का नाम वो मैं पहले आपको बता चुकी हूँ। कवि हैं गोस्वामी तुलसीदास और कविता का नाम है kavitavali। फिर प्रश्न आ जाता है, किस किस वर्ग के लोग पेट पूर्ति के लिए मारे फिर रहे हैं। सभी के नाम आपको बताने हैं जो कविता में बताए गए हैं। किस भी किसान कुल बणिक भिखारी भाट, चाकर चपल नट चोर चार चेटकी। ये सभी लोग हाँ, पेट की पूर्ति के लिए मारे मारे फिर रहे हैं। भूख और गरीबी का सबसे मार्मिक दृश्य कौन सा है? तो आप देखेंगे जहाँ पर बेटा बेटी को बेचने की बात चल रही है वह सबसे मार्मिक दृश्य है। कवि की भूख कैसे शांत हुई? तो राम की कृपा से। सही जवाब है राम की कृपा से।
उसके बाद बात कर रहे हैं सौंदर्य संबंधी प्रश्नों की। तो प्रश्न है कि भाव सौंदर्य स्पष्ट कीजिए और या शिल्प सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। भक्त कवि होते हुए भी तुलसीदास ने संसार के कष्टों को तथा पेट की आग के यथार्थ को स्वीकार किया है। यथार्थ यानी सच्चाई। पेट के लिए बेटा बेटी बेचने को मजबूरी दिखाकर उन्होंने करुणा उत्पन्न की है। तो भाव क्या है कविता का? करुणा का भाव है कविता में, और यथार्थ भाव भी यहाँ पर स्पष्ट दिखाई दे रहा है, जिसमें कवि संसार की यथार्थता का वर्णन करते हैं। दूसरा इसमें शिल्प सौंदर्य का प्रश्न आ जाता है। शिल्प सौंदर्य में भाषा का प्रवाह कैसा है? काफ़ी अच्छा है और शब्द ऐसे लगता है कि वेग से दौड़ रहे हैं। आप जब गाकर देखेंगे, पढ़कर देखेंगे तो आपको लगेगा कि हम जल्दी जल्दी इनको पढ़ते चले जाएंगे। अनुप्रास की छटा अत्यंत सहज और मनोरम है। कैसे? देखिए, किस भी किसान कुल, इसमें क्या की आवृत्ति है। बणिक भिखारी भाट, इसमें भय की आवृत्ति है। हर शब्द पे आप ध्यान दीजिए। चाकर चपल नट चोर चेटक चटकी, इसमें च की आवृत्ति है। इसके बाद पेट को पढ़त गुण गुण गढ़त चढ़त गिरी, इसमें पै ग और ढ की आवृत्ति है। काफ़ी शब्दों की है यहाँ पर आवृत्ति आप देख सकते हो और इससे भाषा का सौंदर्य जो है वह स्पष्ट में दिखाई दे जाता है। राम घनश्याम में रूपक अलंकार है। आगी बड़ बाग बागितें बड़ी है आगी पेट की, इसमें व्यतिरेक अलंकार है। ये शब्द जो है इस तरह से क्या हुआ, ये हमारा है शिल्प सौंदर्य। दूसरा पैराग्राफ जो है वह है खेती न किसानी को भिखारी को न भीख बलि, वणिक को वणिज न चाकर को चाकरी। ये वाला पैराग्राफ, इसका मैं आपको सरल शब्दों में अर्थ बता देती हूँ। कहता है कि ऐसा बुरा समय आ गया है कि किसान के पास खेती करने के साधन नहीं हैं, भिखारी को भीख और दान नहीं मिलता है, बनियों का व्यापार मंदा है, नौकरी के लिए लोग दर दर भटक रहे हैं और उन्हें काम नहीं मिल पा रहा है। यानी कि हर एक तरफ यही चिंता दिखाई देती है कि काम धंधा कहाँ से आएगा। और तुलसीदास जो हैं भगवान पर आस्था प्रकट करते हैं, कहते हैं कि हे राम, वेदों और पुराणों में भी यही लिखा है, आज के युग को देखकर मैं भी यही कह सकता हूँ कि ऐसे संकट के समय तो आपकी कृपा से ही संकट टलता है। हे दीन दयालु, आज दरिद्रता रूपी रावण यानी गरीबी रूपी रावण ने सारी दुनिया को अपने जाल में फंसा रखा है। चारों ओर पापों की जो ज्वाला जल रही है उसे देखकर सभी ओर त्राही त्राही मच गई है और सब हाय हाय कर रहे हैं। यहाँ पर अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न कर रहे हैं कि कवि ने लोगों की जीविकाहीनता का चित्रण कैसे किया। तो कवि ने बताया कि किसान के पास खेती के साधन नहीं है, भिखारी को भीख नहीं मिलता, व्यापारी का व्यापार ठप है और नौकरी वालों की नौकरी भी नहीं मिल रही है। फिर प्रश्न आता है कि कवि ने रावण की तुलना किससे की है और क्यों? तो कवि ने दरिद्रता की तुलना रावण से की है। क्यों? क्यों की है? जैसे रावण ने सीता का हरण करके संतों पर अत्याचार करके चारों ओर त्राही त्राही मचा दी थी, उसी तरह से गरीबी के कारण लोग त्राही त्राही कर रहे हैं। भाषा सौंदर्य की और भाव सौंदर्य की बात यहाँ पर हम कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम भाव सौंदर्य की बात कर रहे हैं। इसमें इस कवित्त को पढ़ कर के पता चलेगा कि बेरोजगारी कोई आज की समस्या नहीं है, यानी तुलसीदास जी के समय भी, भी इस प्रकार की भयंकर समस्या पाई जाती थी। और इसमें भक्ति भावना है, भाव की जहाँ पर बात आ जाती है, यानी कि हमेशा ध्यान रखिए कि जब कविता का भाव पूछा जाए तो उसमें कौन सी भावना से वह लिखी गई है, आपको यह बताना होता है। तो राम जो थे उनके लिए दीन बंधु थे, कृपालु थे, तो यहाँ पर भक्ति भाव जो है उनका स्पष्ट हो रहा है। और कहाँ जाई काकरी में वेदना साकार हो रही है और कविता में मार्मिकता आ गई है। तो यहाँ पर मार्मिक भाव की उत्पत्ति कविता में दिखाई देगी आपको स्पष्ट रूप से। शिल्प सौंदर्य की बात करें तो हमेशा शिल्प सौंदर्य में आप ये ध्यान रखिएगा कि भाषा और अलंकार रस आदि का वर्णन जो कविता में किया गया है ज़्यादातर वहाँ पर आपको ये बताना होता है। शिल्प सौंदर्य में एक भाषा का प्रवाह कैसा है ये ज़रूरी बताना होता है। तो इसमें भाषा का प्रवाह भी दौड़ता हुआ वैसा ही है जैसे कि हम पहले बता रहे थे। और अनुप्रास की छटा है, बलि बणिक को बणिज, इसमें जो जो शब्दों का आवृत्ति हुई है वहाँ पर हम ये अलंकार को देख सकते हैं। और कहे एक एक अनसो कहा जाई काकरी, इसमें भी कै की आवृत्ति है। सांकरे सबै पे राम रावरे कृपा करी, इसमें रै की आवृत्ति है। और धारित दशानन तथा दुरित दहन में रूपक अलंकार है। इस तरह से भाषा की हम यहाँ पर बात कर सकते हैं, शिल्प सौंदर्य को बता सकते हैं। इसके बाद कहो को काहो के बेटियों बेटी सो बेटा ना ब्याह, इसमें भी अनुप्रास की छटा देखने में आती है। इसके बाद हमारा तीसरा पैराग्राफ आता है, धूत कहो अवधूत कहो।